सभी को मेरा नमस्कार। जैसा कि आप सभी को पता है कि अवसर ऐप हरियाणा शिक्षा विभाग द्वारा हर एक अध्यापक और स्टूडेंट के लिए कंपलसरी कर दी गई है, आवश्यक कर दी गई है। इसलिए हर एक छात्र को और हर एक अध्यापक को ये ऐप अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखनी है और डेली इसका यूज़ करना है। आज के हम इस वीडियो में जानेंगे कि छात्र छात्राएं अपने फ़ोन में अवसर ऐप कैसे डाउनलोड करें और इसका यूज़ कैसे करना है, क्योंकि जनवरी के फर्स्ट वीक में सीसीई और मैथ के एग्ज़ाम्स आपके इसी ऐप में होने संभावित हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे अपने प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर पर क्लिक करते हैं। उसके बाद ऐप्स पर, और यहाँ पर हम सर्च बार में टाइप करेंगे Avsar, A V S A R, और अवसर लिखकर हम उसको सर्च करते हैं। ये देखिए, वीडियो लंबी ना हो इसके लिए मैंने पहले ही इस ऐप को डाउनलोड करके रखा है और इसको आप डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करके यहीं से ओपन कर सकते हैं या फ़ोन में जहां पर आपके ऐप्स होते हैं वहां पर जाकर इसको ओपन कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ से हम अवसर ऐप पर क्लिक करते हैं और जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा और बाय डिफ़ॉल्ट ये स्टूडेंट वाले पेज पर ही है, पर सभी जानकारियाँ भरनी होती हैं। तो सबसे पहले हम सिलेक्ट करेंगे अपना डिस्ट्रिक्ट। सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट के सर्च बार में हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट की एक लिस्ट आती है और यहाँ से हमें अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है और उस पर क्लिक करना है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको क्लिक करके दिखाती हूँ। यहाँ पर मैंने क्लिक किया है सोनीपत पर और सोनीपत पर क्लिक करते ही यहाँ पर सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट वाले सर्च बार में लिखा गया सोनीपत। उसके बाद हमें सिलेक्ट करना है अपना ब्लॉक और ब्लॉक में यहाँ पर मैंने सिलेक्ट किया है खरखोदा। उसके बाद हमें सिलेक्ट करना होगा अपना स्कूल और यहाँ पर देखिए सभी स्कूल्स की एक लिस्ट है। इस लिस्ट में से हमें अपना स्कूल बड़ी सावधानी से ढूंढना है। यहाँ पर स्कूल के नाम के साथ साथ स्कूल कोड भी दे रखे हैं, तो बड़े ध्यान से अपने स्कूल का नाम ढूंढेंगे और उस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर नीचे की तरफ जाकर ये है मेरे स्कूल का नाम सत्रह नौ सौ छब्बीस गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल जटोला। यहाँ पर क्लिक करने के बाद फिर हमें सिलेक्ट करनी होगी अपनी क्लास, और यहाँ पर मैं क्लास सिलेक्ट करती हूँ क्लास फोर, और उसके बाद नाम दिव्या। यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपको सिलेक्ट करके दिखाया दिव्या, और उसके बाद हमें लिखनी होगी डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ पर 25 जून 2011 और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ लिखने के बाद हम करेंगे डन पर क्लिक, और उसके बाद जो ये नीचे नीले कलर की पट्टी है इस पर हम क्लिक करेंगे कंटिन्यू। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने हमारे फ़ोन में ये वाला पेज ओपन होगा, जिसमें हमारे नाम के साथ एस आर एन नंबर और उसके नीचे active surveys, TV schedule, assessment, videos, learning material और नीचे अपकमिंग टीवी लेक्चर्स और उससे नीचे लेटेस्ट न्यूज़ एंड अपडेट्स। लेकिन अभी के लिए हम एक्टिव सर्वेज पर क्लिक करेंगे, जो कि हमारे नाम और एस आर एन नंबर के नीचे दिया हुआ है एक नीली पट्टी में। उस एरो पर हम क्लिक करेंगे और जो भी हमारा सर्वे एक्टिव होगा वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, रहीम के दोहे जो कि हिंदी की पाठ्यपुस्तक से ली गई है और इसका सर्वे एक्टिव है। और यहाँ पर हम जो ये बॉक्स में लिखा हुआ है अटेम्प्ट नाउ, इस पर क्लिक करेंगे। ये देखिए, और इस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने आते हैं इस पाठ से संबंधित कुछ प्रश्नोत्तर। तो यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं, तो चलिए देखते हैं इनको हमें कैसे अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन वन है, इस कविता में कवि ने कौन से धागे के ना तोड़ने की बात कही है? तो यहाँ पर हम दिए गए विकल्पों में से एक विकल्प को सिलेक्ट करेंगे और उस पर क्लिक करेंगे। जैसा कि मैं यहाँ पर क्लिक करती हूँ प्रेम। प्रेम पर जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पर एक लॉक का साइन आ गया है, ताले का चिन्ह बन गया है। इसका मतलब ये हमारा उत्तर लॉक हो गया है। तो क्वेश्चन नंबर टू है, रहीम देख बड़ेन को लघु न दीजो डारी, पंक्ति में रहीमन पद है। तो यहाँ पर इसके उत्तर के लिए मैं विकल्प एक पर, जो कि संज्ञा है, इस पर क्लिक करती हूँ और ये भी हमारा उत्तर लॉक हो गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री, काग और कोयल में से मीठा बोलता है, कौन बोलता है? तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया कोयल पर।
क्वेश्चन नंबर फोर है, वे रहीम नर धन्य हैं, पंक्ति में सर्वनाम है। सर्वनाम देखिए, धन, नर, रहीम और अंतिम विकल्प है वे, जिस पर मैंने क्लिक किया है और ये हमारा उत्तर लॉक हो गया है। उसके बाद जो पेड़ फल देते हैं उन्हें हम डैश पेड़ कहते हैं। तो फल देने वाले पेड़ क्या होते हैं? फलदार। तो यहाँ पर फलदार पर मैंने क्लिक किया तो ये उत्तर हमारा लॉक हो गया। और उसके बाद हमें क्लिक करना है सबमिट सर्वे पर, और जैसे ही हम सबमिट सर्वे करेंगे तो यहाँ पर सर्वे अटेम्प्टेड आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर फ़िलहाल के लिए एरर दिखाई दे रहा है क्योंकि इस बच्चे ने पहले ही ये सर्वे अटेम्प्ट कर रखा है। और इसके बाद हम क्लिक करेंगे ओके पर और इसके बाद बैक। फिर हम यहाँ पर देखते हैं कि कोई और सर्वे एक्टिव है या नहीं। तो उसके बाद हम टीवी शेड्यूल देख सकते हैं, असेसमेंट देख सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं और इसके अलावा और भी लर्निंग मटेरियल हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरह से आप, लेकिन एक्टिव सर्वेस आप यहाँ डेली अटेम्प्ट अटेम्प्ट करेंगे, जिसके आधार पर आप यहाँ पर अपनी प्रेजेंस दर्ज करवा सकते हैं, अपनी उपस्थिति दर्ज करवा सकते हैं। आपके अध्यापक तक ये जानकारियाँ जाती रहेंगी कि आपने कितने सर्वे अटेम्प्ट किए हैं और आपका स्कोर उनमें क्या रहा है। तो आज के लिए उम्मीद करती हूँ आपको अवसर एप्प डाऊनलोड करना और उससे संबंधित सभी क्वेरीज के उत्तर मिल गए होंगे। तो जल्दी कीजिए और अपने फ़ोन में अवसर एप्प इंस्टॉल कीजिए और सर्वेस को अटेम्प्ट कीजिए। धन्यवाद।